नमस्कार दोस्तों, JASSI TECH में आप सबका हार्दिक स्वागत है। बहुत लोगों ने मेरे से कहा है कि बेस्ट इंडिकेटर कौन सा है, सबसे अच्छा इंडिकेटर कौन सा है बैंक निफ्टी के लिए, निफ्टी के लिए, और क्या इंडिकेटर कोई ऐसा बता दो सर जिसकी एक्यूरेसी कुछ अच्छी हो। देखिए, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट तो शायद कोई भी इंडिकेटर नहीं है, क्योंकि मोस्टली इंडिकेटर्स लैगिंग होते हैं। लेकिन फिर भी आज हम बात करने वाले हैं एक इंडिकेटर पर जिसको कहते हैं supertrend. ये बाय और सेल के सिग्नल देता है। चलिए एक बार को देखते हैं कि किस तरह से हमको ये लगाना होता है। चार्ट पर चलते हैं सीधा ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम पर। ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम पर हमने चार्ट लगाया है बैंक निफ्टी का। आपके सामने बैंक निफ्टी का चार्ट लगा हुआ है। बैंक निफ्टी का फाइव मिनट्स का ये चार्ट लगा हुआ है। तो दोस्तों हमको किस तरह से लगाना है, सबसे पहले तो ये देख लीजिए क्या टाइम फ्रेम है। Time frame is five minutes. Indicators पे जाइएगा और आपको यहाँ लिखना है supertrend. supertrend सबसे ऊपर जो आया वही क्लिक कीजिएगा और आपको supertrend मिल जाएगा। अब कुछ लोग कहेंगे कि क्या यही सेटिंग रखनी है, पहले तो आप यही देख लीजिए, इसी सेटिंग में टेन थ्री का सेटिंग है। अगर आप देखेंगे टेन थ्री का सेटिंग में आपको पता चलेगा कि जब भी supertrend लाइन के ऊपर हो कैंडल्स, कैंडल्स इसके ऊपर बन रही हैं, यानी कि हम बाय साइड में हैं। supertrend का जो बैंड है उसके नीचे जब भी कैंडल्स बन रही हैं तब हम सेल का सिग्नल में है, सेल साइड में है। अब क्या इन सेटिंग्स को ट्वीक करना चाहिए या यही सेटिंग्स रखनी चाहिए? मैं अगर करूं तो किस सेटिंग में करना पसंद करता हूं, इसकी सेटिंग थोड़ी सी मैं चेंज करके ही पसंद करता हूं। इनपुट्स में जाएंगे, इनपुट्स में एटीआर लेंथ जो भी टेन है इसको थोड़ा फास्ट कर लेंगे, टेन की बजाय ट्वेंटी कर लेंगे, और फैक्टर जो है फैक्टर थ्री की बजाय टू कर लेंगे तो ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। अब ये हमने कर दिया है कि किस तरह से नई जो सेटिंग है ट्वेंटी टू की सेटिंग है उस पर किस तरह से चल सकता है। अब आप देख सकते हैं कि किस तरह से इसने आपको सिग्नल्स दिए हैं। चलिए let us से twentieth of January, twenty third of January को, मंगलवार वाले दिन, माफ कीजिएगा, तेईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को किस तरह से इसने सिग्नल दे दिया सेल का। नौ बज के तीस पैंतीस मिनट, नौ बज के पैंतीस मिनट पे ही इसने बोल दिया सेल का सिग्नल दे दिया। अब ये याद रखिएगा कि आपको जब इसने सेल का सिग्नल दिया तो आपको सेल में कैसे आना है। सेल का जिस कैंडल पे आपको इसने सेल का सिग्नल दिया, अगर उसका लो कटेगा, अगर उसका लो कटेगा तो हम सीधा सीधा सेल में आ जाएंगे। अब आप कहेंगे ठीक है साहब वो तो ठीक है, लेकिन क्या इसका कोई स्टॉप लॉस भी है? जिस कैंडल पर भी इसने सेल का सिग्नल दिया है उसका हाई, जहां पे उसका हाई वापस अगर कट गया तो वो आपका स्टॉप लॉस है, टेक्निकल स्टॉप लॉस। हालांकि टेक्निकल स्टॉप लॉस खाने के लिए मार्केट बहुत बार आ जाती है, तो हम थोड़ा सा उससे ऊपर ही रखते हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि आपको स्टॉप लॉस का भी पता रहना चाहिए, क्योंकि कई बार इसमें फॉल्स सिग्नल्स भी मिलते हैं। आप यहां देखिए, इसने सिग्नल दिया, बहुत शानदार सिग्नल दिया, और उसके बाद जिस कैंडल पे इसने सिग्नल दिया है वो है 935। 935 ये कैंडल है, इसका हाई ब्रीच करने के लिए वापस एक बार भी नहीं आए हैं, और उसके बाद सेल सिग्नल में कितना अच्छा शानदार यहाँ पैसा मिला, बिल्कुल स्ट्रेट पैसा आपको मिलता ही चला गया है। अब अगर हम बात करेंगे कि नेक्स्ट डे क्या हुआ, नेक्स्ट डे आप देख लीजिए 24 तारीख को, 24 तारीख को इसने आपको कब बोला बाय में आने को, नौ तीस, नौ तीस की कैंडल, 9:30 की कैंडल पे इसने बोला कि भाई बाय में आ जाओ। तो अब आपका स्टॉप लॉस क्या होगा, जिस कैंडल पे इसने बोला है कि बाय में आ जाओ उसका लो आपका स्टॉप लॉस होगा, और उसके ऊपर आप देख लीजिए कि बाइंग में कितना शानदार पैसा आपको बनाने का इसने मौका दिया है। तो बेस्ट टाइम फ्रेम क्या होना चाहिए, 5 मिनट्स का। और अगर हमको बाय में भी बोला है स्टॉप लॉस, आपको पता है लो के नीचे, जिस कैंडल से भी इसने बोला हमको बाय करने को उसका लो टेक्निकल स्टॉप लॉस है। हालांकि मैं थोड़ा सा नीचे, लो के भी थोड़ा नीचे ही स्टॉप लॉस रखता हूं। चलिए अब देख लेते हैं क्या ये निफ्टी बैंक के लिए ही कारगर है या निफ्टी 50 के लिए भी कारगर है। देखिए निफ्टी 50 पर भी आपको ये काम करता हुआ दिखाई देगा और निफ्टी 50 पर भी अच्छा काम करता है। अगर हम यही देखें जो अभी थर्सडे की एक्सपायरी थी, थर्सडे की एक्सपायरी 25 जनवरी 2024 की एक्सपायरी पर मैं देख रहा हूं। 25 जनवरी 2024 की एक्सपायरी पर देखिए इसने यहां से इसने बोला कि सेल। चलिए पहले शुरू से देखते हैं। थर्सडे एक्सपायरी, थर्सडे एक्सपायरी ये आपका सुबह का फर्स्ट सिग, ये रहा आपका कैंडल 9:15 का कैंडल ये रहा। उसके बाद इसने, खैर हम इसने 9:15 वाले कैंडल पर ही इसने सेल का सिग्नल टोटली दे दिया था कि भाई सेल सेल सेल। उसके बाद आप देख सकते हैं किस तरह से नीचे को जाता हुआ आपको दिखाई दिया। एक बार को यहां पर इसने बोला बाय, 11:35 पे इसने एक बार को बाय का सिग्नल दिया और शायद वो 5-10 मिनट में जिसको पैसा बनाने को मिला होगा मिला होगा। उसके बाद इसने वापस गिरावट का साइन दिखा दिया, सेल का साइन दिखाया और आपको पता है कि वहां से सेलिंग किस तरह से आई है। और लास्ट में जाके 3 बजे के करीब फिर से इसने बाय का सिग्नल दिया है। बट आप लोगों को मालूम है 2:50 के बाद कभी भी कोई ट्रेड लेने से हम बचते ही हैं। पीछे का कोई एक और देखते हैं, कोई ना कोई, चलिए थोड़ा और पीछे चलते हैं और पीछे का देखने की कोशिश करते हैं। ये देखिए साहब, अब यहाँ पर देखते हैं हम लोग 18 जनवरी, 18 जनवरी 2024, 18 जनवरी 2024 को इसने सेल का सिग्नल ही रखा, सेल के सिग्नल पे नीचे गए और फिर उसके बाद 10 बजे के करीब इसने हमको एग्जैक्टली 10 बजे वाली कैंडल में बाय का सिग्नल दिया। अब बाय का सिग्नल जब इसने दिया तो जो भी कैंडल पे इसने बाय का सिग्नल दिया है उसका लो आपका स्टॉप लॉस है। स्टॉप लॉस खाने के लिए आया ही नहीं, स्टॉप लॉस खाने के लिए आया ही नहीं और अप साइड पे इसने बहुत शानदार आपको बहुत ही बढ़िया पैसा बनाने का मौका दिया है। अब ये जो सेटिंग की है 22, इसका कारण क्या है? क्योंकि 22 पे मैंने अक्सर देखा है कि भाई ये इसकी एक्यूरेसी थोड़ी बेहतर है, दूसरी चीज स्टॉप लॉसेस थोड़े कम हिट होते हैं। तो जब एक्यूरेसी बेहतर है उसका यही मतलब है कि भाई एसएल थोड़े कम हिट होते हैं। तो इसलिए मैं अगर यूज करता हूं, आपको पता है मैं तो सेटअप पर ही ज्यादातर काम करता हूं, लेकिन कभी-कभी कुछ ना कुछ दिमाग में आता है कि भाई कोई इंडिकेटर लगाया जाए, टेस्ट किया जाए, तो मैं supertrend पर काफी ट्रस्ट करता हूं। तो आप भी अगर करना चाहें तो आप देख सकते हैं और इसका बेस्ट टाइम फ्रेम 5 मिनट्स का ही होता है जो निफ्टी बैंक निफ्टी में करते हैं। स्टॉक्स में अगर हम देखें तो स्टॉक्स में इसका एक डिफरेंट तरीके से किया जाता है, वो मैं एक अलग वीडियो में आपके साथ जरूर जरूर शेयर कर दूंगा। तो दोस्तों कैसा लगा आपका ये वीडियो जरूर कमेंट में बताइएगा, और अगर आपकी कोई इसमें ट्वीक करते हैं सेटिंग में, अगर आप इसको यूज करते हैं तो क्या सेटिंग्स यूज करते हैं, उसका क्या लाभ होता है, वो भी कमेंट में जरूर बताइएगा, क्योंकि मैं भी लर्निंग करने का बहुत ज्यादा इच्छुक हमेशा रहता ही हूँ। सेटिंग्स मैंने फिर बता देता हूँ, 20 और 2, ठीक है जी, 20 और 2 करेंगे तो ज्यादा बेहतर नतीजे मिलते हैं। दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर अच्छा लगा है तो कमेंट करिएगा, जरूर बताइएगा कि क्या, अगर कोई क्वेरी हो तो क्वेरी भी कोशिश करूंगा उसका आंसर देने की, क्वेरी जरूर पूछिएगा, कमेंट में जरूर फीडबैक अपना दीजिएगा, और अगर अच्छा लगा है तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। देखिए दोस्तों, यूट्यूब एक का एल्गोरिथम ये है कि जितने ज़्यादा लाइक्स होते हैं उतना ही वो वीडियो को और ज़्यादा फैलाता है, और मैं यही सोचता हूँ कि यार हमारे वीडियोस में कंटेंट भी अच्छा होता है, फिर भी क्या दिक्कत है। तो मेरे को किसी ने बताया कि भाई लाइक्स कम आ रहे हैं, लाइक्स के लिए आप कहते नहीं है। इसमें कोई शक नहीं कि पहले मैं लाइक्स के लिए किसी को भी कहता नहीं था, रिक्वेस्ट भी नहीं करता था, लेकिन I request you personally, requesting you, कि लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने फेसबुक पे शेयर करें, अपने एक्स पे या ट्विटर जो भी है उस पे भी शेयर करें, जितना भी सोशल मीडिया है ये वीडियो को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए और वो भी लाभ ले पाए। लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा। और दोस्तों अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करना तो बनता है ना। शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद and good luck, bye bye.